हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे और पढ़ाई लिखाई बढ़िया चल रही। आ, एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर है थर्टी सिक्स। ये सीरीज टोटल फ्री चल रही है यूट्यूब पे, जिसमें आज ये छत्तीस नंबर वीडियो है। इसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी चैनल पे। कमेंट बॉक्स में देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, नहीं मिलेगा तो मैं आपको भेज दूंगा। करड़ी क्या होती है यानी सर्ड्स क्या होती है? आपने अधिकतर ऐसे चिन्ह देखे होंगे। ये चिन्ह का मतलब क्या है पूरी बात विस्तार से बताऊंगा, बस इस क्लास को लास्ट तक देखना। पहला सवाल है कि इनमें कौन करड़ी नहीं है। करड़ी को इंग्लिश में सर्ड्स बोलते हैं, जैसा कि मैं पहले आपको बता चुका हूं। तो मुझे आप आंसर दीजिए, जरा कोशिश करिए। मैं कहूं कि इसमें कौन सर्ड्स नहीं है तो साथ ही मेरे उसका जवाब क्या होगा बताओ। बता भैया, कौन इसमें से सर्ड्स नहीं है? बट इसका सवाल का आंसर ऐसा होना चाहिए, इसमें कौन सर्ड्स है, क्योंकि इसमें आ, तीन आंसर हैं, है वाला एक है जो नहीं है। अब बताओ कौन इसमें करड़ी है? इसका सही जवाब होगा ये करड़ी है बस, और कोई नहीं करड़ी। आप कहोगे ऐसा कैसे कोई करड़ी नहीं है? वही तो मैं बताने वाला हूं। इसमें सिर्फ और सिर्फ थर्टी सेवन करड़ी है यानी सर्ड्स है, बाकी और कोई सर्ड्स नहीं है। कैसे और क्यों? देखिए, इन चिन्हों से आपका मुकाबला हुआ होगा, आज तक हुआ होगा। ये ऐसे ही होते हैं, यहाँ पर कहीं कहीं दो लिख दिया जाता है, कहीं कहीं नहीं लिखा जाता है, कहीं कहीं आपको यहाँ तीन मिलेगा, कहीं कहीं यहाँ आपको पांच मिलेगा। साथ ही मेरे जो इसके नुक्कड़ पे होता है इसको बोलते हैं करड़ी घात। क्या बोलते हैं? करड़ी की घात बोलते हैं। घात का मतलब ये होता है, I mean बच्चा, जैसे अगर मैंने सेवन लिखा, इसके खोपड़ी पे यहाँ पांच लिखा, तो तुम कहते हो कि सात की घात पांच, कहते हो ना? तो वैसे इसको क्या कहते हैं, इसके जो नोक पे जस्ट नाक पे होता है उसे करड़ी घात कहते हैं। ठीक है, समझते जाना बातों को, मैं क्या बताने वाला हूं आपको, इनका क्या इफेक्ट पड़ता है करड़ी में वो भी बता रहा हूं तुम्हें। ठीक है, वीडियो को अगले पांच मिनट देखना, सारा कुछ क्लियर करके जाना। ठीक है, चलो भैया, तो ये हो गया क्या है ये बच्चा, करड़ी घात। अब देखना यहाँ पे एक चीज और समझना, अगर मैंने ऐसे लिखा कहीं, इसके अंदर सात, यहाँ पर इसके खोपड़ी पे तीन, और यहाँ पर मैंने लिख दिया नौ, ठीक है, तो बच्चा इनमें जो होता है ना मेरे भैया, ये होता है करड़ीगत। क्या होता है? करड़ीगत, यानी मेन करड़ी का माई बाप यही सब कुछ है। ये करड़ी घात है, क्या है? करड़ी की घात है, और ये आपका गुणांक है। गुणांक मतलब ये इसके साथ गुणा में है, इसका कोई बहुत बड़ा रिश्ता इसके साथ नहीं है। ठीक है, ये अलग है गुणा में। समझ में आया ना बात? ठीक है, कहीं कहीं आपको ऐसे घात नहीं मिलेगा बच्चा। जैसे मान लीजिए इस वाले नंबर में अगर यहाँ पे लिख दिया ग्यारह, यहाँ पे लिख दिया नौ, तो अब बताओ इसमें करड़ी घात क्या है, बताओ।
इसमें करड़ी घात क्या है इस वाले में? इस वाले में करड़ी घात क्या है? इस वाले में करड़ी घात दो है। जहाँ पर कोई भी घात नहीं लगी रहती, वहाँ पे करड़ी घात हमेशा क्या मानते हैं? दो मानते हैं। अब आप इनका मतलब थोड़ा सा समझ लेंगे तो आपको क्लियर एकदम फिट समझ में आ जाएगा। देखो देखो बच्चा नंबर सेम है। जैसे मान लीजिए मैंने सोलह लिखा, ठीक है? यहाँ पर मैंने सोलह लिखा तो यहाँ पर मैंने दो लिख दिया, ठीक है? तो इनका वर्गमूल करोगे तो चार आएगा, आपको पता है क्या आएगा? चार आएगा, ये दोनों एक हैं। इनमें कोई अंतर नहीं, चाहे इनके चुरकी पे दो लगाओ, चाहे ना लगाओ, हमेशा दो माना जाता है। लेकिन अगर आपको कहीं घनमूल निकालना है तो घनमूल के टर्म में अगर आपने एफ़ ए यहाँ पर तीन नहीं लिखा तो ये घनमूल नहीं माना जाता। आपको तीन ज़रूर लिखना है, ठीक है? मैं पहले इनकी बात करता हूँ। मैंने कहा ना कि आपको पाँच से सात मिनट के अंदर इसमें मास्टर बना दूँगा, करड़ी आज के बाद नहीं भूलेगा तुम्हें। अगर यहाँ पर बच्चा ऐसे सोलह है, यहाँ पर घात चार लगी है, एक मतलब जानते हो क्या होता है? एक मतलब ये होता है कि जो ये सोलह है ना, इसको जो हम तोड़ेंगे छोटे छोटे पार्ट में तो जो पेयर बनाते हैं वर्गमूल में दो दो का जोड़ा बनाते हैं। भाई साहब, चार घात का मतलब ये होता बच्चा, इनमें चार चार का जोड़ा बनाएँगे, ठीक है? तो फाइनल में ये जो तुम्हें दिख रहा था, इसका अगर फाइनल में आंसर लिखोगे, सिर्फ़ दो आएगा बस। क्या आएगा? दो आएगा। चार नहीं आएगा यहाँ, याद रखना, क्योंकि यहाँ पेयर चार चार के बन रहे हैं, क्योंकि घात यहाँ चार है। बात समझ में आ रही ना? आ रही ना समझ में? जैसे देखो, सिर्फ़ समझने वाली चीज़ें हैं यहाँ पे, लिखने वाला कुछ नहीं है भाई। समझ लोगे तो ज़िंदगी भर लिखोगे। देखो इधर, जैसे इधर अंडर रूट ट्वेंटी सेवन, ठीक है, और ये अंडर रूट ट्वेंटी सेवन, दोनों में अंतर है, समझना। इसका अगर मैं कहूँ तो इसका घनमूल तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, इसका तीन हो जाएगा, बट ये तीन के बराबर नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका घनमूल नहीं, इसका वर्गमूल निकालेंगे, इस पे घात दो है, कुछ नहीं होता तो दो घात मानी जाती है। तो अगर कहीं ऐसे दिया है तो ये गलत है, ये घनमूल नहीं है, इसका वर्गमूल निकालना है। अगर कहीं कोई चिन्ह नहीं तो उसको क्या मानते हैं हमेशा? वर्गमूल मान लिया जाता है, घनमूल नहीं मानते, ठीक है। तो अब देखना, अगर इसको हम इधर साइड में लेके आऊं, इसको अगर देखो मैं तीन तीन के रूप में तोड़ता हूं, इसमें बच्चा पार्टी क्या करोगे, तीन तीन का पेयर बना के आप यहाँ तीन आंसर लिख सकते हो, बट इसमें ऐसा नहीं हो सकता है। इसमें आप ऐसे करोगे तो तीन गुणा तीन गुणा तीन, इसमें आप पेयर सिर्फ़ दो का बना सकते हो, तीन का नहीं। क्यों? क्योंकि ये वर्गमूल है। इसमें अगर इसका फाइनल आप वर्गमूल करना भी चाहोगे तो तीन रूट तीन आ जाएगा, तीन रूट तीन आ जाएगा, जो कि तीन के बराबर नहीं होगा। बात समझ में आ रही ना? ये क्या है? करड़ी की परिभाषा, करड़ी की कहानी है। गिनती कुछ भी हो उससे मतलब नहीं है, गिनती कुछ भी हो बच्चा उससे मतलब नहीं है, बट वो जो कंडीशन है उसकी ना, वो मेन देखी जाती है।
जैसे कोई भी संख्या आप ले लीजिए, जैसे मान लीजिए मैं आपको बताऊं कि आपने 125 ले लिया, अब अगर ऐसे लिखा है इसका मतलब ये वर्गमूल के रूप में है, आप इसका जो भी आप फैक्टर कर सकते हो कर डालो छोटा छोटा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जोड़ा आप दो दो का ही बनाओगे, तीन का जोड़ा नहीं बनाओगे, क्योंकि यहाँ वर्गमूल का चिन्ह है, ठीक है। कोई चिन्ह नहीं तो हमेशा दो घात मानी जाती है। तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा पांच और रूट पांच आएगा, ठीक है। आप इसको कभी भी पांच नहीं लिख सकते इतने को। तो ये क्या है, ये एक करड़ी है। हाँ, अभी बात तो हो रही थी करड़ी क्या है, करड़ी क्या नहीं है। तो करड़ी कौन है, कौन नहीं है, जिनका वर्गमूल, घनमूल या किसी भी तरीके का मूल करके तुम एक पूर्ण संख्या ला सकते हो, मतलब नेचुरल नंबर प्राप्त कर सकते हो, वो करड़ी नहीं है, बाकी सब करड़ी, ठीक है। जैसे संख्या 125 अगर वर्गमूल के चिन्ह के साथ है तो ये करड़ी है, अगर ये घनमूल चिन्ह के साथ है तो ये करड़ी नहीं है। 27 अगर घनमूल चिन्ह के साथ है तो ये करड़ी नहीं है, लेकिन अगर वर्गमूल चिन्ह के साथ है तो ये करड़ी है, ठीक है, समझ रहे हो। जैसे पीछे पेज पे आ जाओ, 16, 16 वर्गमूल चिन्ह के साथ करड़ी नहीं है क्योंकि 4 आ जाता है। ये वर्गमूल चिन्ह के साथ करड़ी नहीं है, बट ये घनमूल चिन्ह के साथ करड़ी हो जाएगा। चार मूल साथ के साथ ये क्या है, चार मूल चार घात के साथ ये करड़ी नहीं है, लेकिन अगर तीन घात वाले में आ जाओगे बच्चा तो ये करड़ी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 16 यहाँ पे अगर घनमूल कर लोगे तो इनका तीन तीन का जोड़ा बनेगा, एक दो अंदर फंस जाएगा, एक दो निकलेगा तो इतना आएगा। ये क्या करड़ी है, समझ में आया ना? करड़ी क्या है, सात मिनट के अंदर क्लियर हो गया। उम्मीद करता हूं कि आपने समझ लिया। तो फिर फटाफट आओ, दौड़ दौड़ के आंसर बताओ, चलते हैं भागते हैं। कह रहा है कौन करड़ी है, जिनका आप सोल्यूशन करके एक नेचुरल नंबर प्राप्त कर लोगे वो करड़ी नहीं होगा, बस बात खत्म। इनका मिल जाएगा, हाँ मिल जाएगा, इनका मिल जाएगा, इनका मिल जाएगा, इनका मिल जाएगा, इनका नहीं मिलेगा। एट अगर आप इनको देखो तोड़ो, ए भाई मिल जाएगा क्या यार, कैसे देखो इसका घनमूल निकालना है। आ, एक काम ना करो, अगर हम इनको कितनी बार लिख सकता हूं, मुझे लगता है I think हो जाएगा ये। किसी का घनमूल है क्या ये, दो दूना चार दूना आठ, दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, बंद तो रहा यार, छः छः छक छत्तीस, छक्का नहीं, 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 ना, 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 नहीं बनेगा, नहीं बनेगा। घनमूल का चिन्ह है, मुझे धर्म संकट में डाल रहा है क्या ये। तीन तीन दो जोड़ा तो बन गया, चार चौका सोलह चौका चौसठ, हाँ बन जा रहा है यार। इसमें कोई करड़ी नहीं है, इसमें कोई करड़ी नहीं है, क्योंकि इसका घनमूल करोगे चार आ जा रहा है, क्या आ रहा है चार, इसमें कोई भी करड़ी नहीं है। क्यों? क्योंकि सभी एक नेचुरल नंबर प्राप्त हो जाते हैं हल करने पर, कोई भी करड़ी नहीं है। इसमें करड़ी हो सकता था अगर ये कुछ और होता, चार मूल साथ के हो जाता तो हो जाता करड़ी। देखो कैसे, अगर ये जो चौसठ है ये तीन घात ना होता, क्योंकि तीन घात पे चार का घनमूल बन जा रहा है वो, ठीक है, तीन घात ना होता, दो घात होगा तभी बन जाएगा आठ का। बच्चा देखो अगर ये चार घात में होता मेरे भैया, समझना यहाँ पे, चौंसठ अगर ये चार घात में होता तो इसका कुछ नहीं हो सकता था। क्यों? क्योंकि देखो दो तीन हो गया, चार पाँच छः, चार घात में होता बच्चा तो इनका चार चार का इसे बनता जोड़ा, ठीक है, यहाँ चार घात होता, ठीक है, चार चार का जोड़ा बनता, तो इसमें से एक दो तो बहरे आ जाता और बीच में इनका गुणा हो जाता, तो ये इतना आ जाता जो कि क्या है, करड़ी है, क्योंकि एक क्या आया, नेचुरल नंबर नहीं आया। बात समझ में आया? तो कैसे लगा आपको ये वीडियो कमेंट में जरूर बताना। अगला क्वेश्चन देख लीजिए फटाफट, इसका आंसर मुझे कमेंट में देना आप लोग, कौन करड़ी है या नहीं है ये भी बता दो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में, थर्टी सेवन नंबर क्लास का इंतजार करना। इसके पहले कि अगर कोई क्लास नहीं मिली तो वीडियो में कमेंट करना, मैं आपको भेजूंगा, ठीक है। धन्यवाद। ये फ्री यूट्यूब पर टोटल फ्री चल रही है, इसमें कोई फीस नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री, एकदम जीरो सिखा रहा हूँ।